लोकसभा चुनाव संपन्न होने के बाद एनडीए ने भले ही पूर्ण बहुमत के साथ अपनी सरकार तो बना ली है, लेकिन क्या ये सरकार पाँच साल तक अपना कार्यकाल पूरा कर पाएगी? ये बड़ा सवाल यहाँ पर खड़ा होता है। सवाल इसलिए भी खड़ा होता है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास इस बार पूर्ण बहुमत नहीं है। बीजेपी पार्टी इस बार इस चुनाव में 240 सीटों पर सिमट गई, वहीं टीडीपी के पास 16 सीटें और जेडीयू के पास 12 सीटें जाती दिखाई दी। अब ऐसे में जेडीयू और टीडीपी तो यहाँ पर अहम भूमिका निभा ही रही हैं, लेकिन साथ के साथ यहाँ पर छोटे-छोटे दल भी अहम भूमिका निभाते नजर आ रहे हैं। लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी ने कुछ दलों के साथ वाकई में गलत किया है और पार्शियलिटी करी है। भारतीय जनता पार्टी ने एक सीट जीतने वाली अनुप्रिया पटेल को तो केंद्रीय मंत्री बना दिया, पाँच सीट जीतने वाले चिराग पासवान को तो मंत्री बना दिया, लेकिन महाराष्ट्र में शिंदे गुट के जो सांसद चुनकर आए हैं सात, उनमें मंत्री नहीं बनाया गया, मतलब केंद्र में बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई। हालाँकि शिंदे जो है वो अभी शांत नजर आ रहे हैं, अभी कुछ नहीं कह रहे, लेकिन जब वो शपथ ग्रहण समारोह में आए थे प्रधानमंत्री मोदी के, तब उनके तेवर कुछ और थे और अब जब वो महाराष्ट्र पहुंचे उसके बाद उनके तेवर कुछ और हो गए हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि एकनाथ शिंदे इसलिए शांत बैठे हैं क्योंकि अभी अक्टूबर और नवंबर में विधानसभा चुनाव होने की संभावना बताई जा रही है महाराष्ट्र के अंदर। ऐसे में कहीं ना कहीं एकनाथ शिंदे नहीं चाहते कि उनके हाथ से विधानसभा चुनाव निकले, उनके हाथ से सीएम की कुर्सी निकले। मैं आपको बता दूँ, एकनाथ शिंदे जो है वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। वहीं उनका मुकाबला होने जा रहा है इस बार sharad pawar और uddhav thackeray से। sharad pawar और uddhav thackeray एक साथ गठबंधन में महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। अब ऐसे में एकनाथ शिंदे अगर अकेले पड़ जाते हैं तब कहीं ना कहीं उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। मैं आपको बता दूँ, एकनाथ शिंदे शायद इसी कारण बीजेपी का साथ देने के लिए मजबूर हैं। अब देखना ये दिलचस्प होगा, क्या भारतीय जनता पार्टी एकनाथ शिंदे का साथ इसी तरह देती नजर आएगी, क्योंकि विधानसभा चुनाव अगर शिंदे को जीतना है, एकनाथ शिंदे को जीतना है, एक बार मुख्यमंत्री की गद्दी पर उन्हें बैठना है, तो वो बिना भारतीय जनता पार्टी के महाराष्ट्र का चुनाव नहीं जीत सकते। महाराष्ट्र में देखिए बड़ा वर्चस्व माना जाता है भारतीय जनता पार्टी का, बड़ी पार्टी मानी जाती है। एकनाथ शिंदे भी बड़े नेता हैं, बड़ी पार्टी उनकी मानी जाती है। अब ऐसे में दोनों पार्टियां जब एक साथ आ जाती हैं तो कहीं ना कहीं आधा वोट जो है समेटने का काम ये लोग करते नजर आते हैं। खैर, एक बार फिर से आपको बता दें, एकनाथ शिंदे ने महाराष्ट्र से सात सांसद दिए हैं और उनकी अहम भूमिका है इस समय जो एनडीए की सरकार टिकी हुई है। खैर, आपको क्या कुछ लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब।